नमस्कार वोट तो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे जैनल इंडिन जुगा टेक में दोस्तो मोबाइल यहाँ पर होने वाले महंगे लेकिन सभी मोबाइल महंगे नहीं होने वाले हैं और कॉम कॉन से mobile मेहंगे होने वाले और ये किसलिए मेहंगे होने जा रहे हैं आज के इस व्ड़ में आप को सारी डिटेल बताने वालों की किसलिए ऐसा होने जा रहा है तो चलिये दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले जो रेंट कलर का सब्स्राइब बटन आपको नीचे दिखाए देरा उस पर क्लिक कर दीजे और जो साइड में घंटी का आइकन आ रहा है उसको भी दबा दीजे ताकि आप पाएं लेटेस्ट टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले तो दोस्तों जैसा कि आपको पादा होगा आज जो है आम बजट पेस किया गया है तो उसमें मोबाइल इंडेस्ट्री को लेकर कुछ अनौसमेट किया गया है जैसा कि आपको पादा होगा जो अभी तक मोबाइल ब्रांड से वो ज़्यादार जो डिवाइस इंपोर्ट करते ह तो जब वहाँ पर कोई भी product import किया जाता है तो वहाँ पर उनको कुछ custom charges पे करने होता है यानि कि कुछ import duty tax पे करना होता है तो वो जो charges थे वो पहले 10% से 15% बढ़ाय गए थे यानि कि पहले 10% ये जो है custom duty charges पे करने पड़ते थे December 2017 में mobile पर जो custom charges लगता था उसको यहाँ पर बढ़ाय गया था 10% से 15% किया गया था लेकिन आप इस budget में दोबारा से इस custom charges को बढ़ा दिया गया है 15% से 20% इसका सीधा सीधा मतलब ये हुआ कि ऐसा product जो बाहर से इंडिया में import किया जाएगा उसका price यहाँ पर बढ़ने ही वाला है आपको पदा होगा कि दिसंबर में जब custom duty charges यहाँ पर बढ़ाय गये थे तो उसके बाद में Apple ने अपने सभी जो device थे उनका price इंडिया में बढ़ा दिया था क्योंकि Apple लगबग सारे जो device वो बाहर से ही import करता है इंडिया में सिर्फ Apple का iPhone SE ही manufacture होता है तो इंडियन गवर्मेंट के दुआरा ऐसा इसली किया जा रहा है ताकि ज्यादा से ज्यादा जितने भी mobile ब्रैंड से वो इंडिया में ही अपने manufacturing plant लगाएं और ज्यादा से ज्यादा इंडियम्स को यहाँ पर रोजगार मिले यानि कि आप उनमें काम करेंगे और इससे मेकिन इंडिया जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसको बढ़ावा मिलेगा और बाहर से इंपोर्ट करने की अवस्कता नहीं रहेगी ऐसा नहीं है कि सिर्फ mobile पर ही जो है custom charges बढ़ाए गए है जो mobile accessories होने वाली उस पर भी जो custom charges बढ़ा दिये गए है लगबग 15% कर दिये गए है तो दोस्तो अगर आप ऐसा कोई mobile device यहाँ पर परसेज करते हैं जो बाहर से import किया गया है तो उस पर आप लगने वाला import duty tax लो होगा वो होगा 20% यानि कि जितने भी mobile device बाहर से आएंगे अब उनका price यहाँ पर इंडिया में बढ़ने वाला है तो दोस्तो इस बार में आपका क्या opinion है कि जो custom duty charges विलाल बढ़ाए गए है क्या वो इंडियन गवर्मेंट की तरफ से सही step लिये गा है या custom duty charges नहीं बढ़ाने चाहिए थे तो दोस्तो आपका जो भी ओपेन हैं एक बार इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्षिन में जरूर कमेंट करें आज के इस वीडियो में इतना ही इस वीडियो को जादा शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें धन्यवाद दुसको आज के वीडियो देखने के लिए